दरना चाहते हैं ना कैंसर से मरना चाहते हैं? वाई दिर इस नो हार्ट कैंसर होता है, लंग कैंसर होता है, कोलोन कैंसर से भी लोग मरते हैं, लेगिन हार्ट कैंसर नहीं होता है। क्या आपने कभी सुना, कि उसे ने आपको बोला हो, I am diagnosed with heart cancer, क्या heart एक स्पेशल तरीके से cancer से protected है? या आउन्सर इस नो, एक बहुत इंट्रिस्टिंग मेकनिजम है हुमन बोडी का, अगर वो मेकनिजम समझ जाएं, तो आप यह समझ जाएंगे, कि हार्ट में cancer क्यों नहीं हो सकता, और आप यह भी समझ जाएंगे, how you can protect yourself from cancer, Let's try to understand the mechanism, आपके body हैं blood vessels है, which includes arteries, veins, capillaries, यह सारे blood vessels अगर एक के बाद एक लगा दें, तो कुल्मिला के हो सकता गरीब 1,00,000 km, इसी blood vessel में blood flow होता है, और oxygen का transportation होता है, nutrition का transportation होता है, लेकिन आजकल का जो lifestyle है, जो खाना पीना है, उसकी वज़े से कभी-कभी blood vessels में, arteries में, या आपिलरीज में कहीं कहीं ब्लॉक जायाते हैं, जहां जहां ब्लॉक जाते हैं, वहाँ supply या तो कम हो जाती है, oxygen की, nutrition की, food की, या supply पूरी तरह से रूख जाती है, जब ब्लॉक जाती है, और जैसी वह supply 100% रूख जाती है, तो आस पास के cells, जो की उस blood vessel पे निरबत थे, food के supply के लिए oxygen के supply के लिए, nutrition के supply के लिए, they start starving, और वह भूके मरना शुरू करते हैं, अब वह cells, जिस भी organ को बिलॉग करते हैं, वह organ धीरे-धीरे कमजोर पन लगता है, अगर वह organ is lungs, then it becomes lung disease, अगर वह organ kidney है, it becomes kidney disease, अगर वह organ heart है, it becomes heart disease, so body के किसी भी organ में अगर कोई illness होती है, disease होती है, उसका मेजर कारण is the blockage in the blood vessel, the blood vessel which supplies nutrition to the cells belonging to that organ, so इस तरह से बिमारी होती है, और 80 प्रदिशास केसे में, जब भॉकेज होते हैं, तो आसपास के cells मरना शुरू करते हैं, लेकिन हम मेंसे 20 प्रदिशास से लोग हैं, जिनके body में इसका ठीक उल्टा होता है, कि blood vessel 100% ब आविं, वो उनको supply रुग गिया, oxygen का food का nutrition का, लेकिन वो सारे cells ने decide किया, we will not die, हम बने नहीं वाले, रादर उन्होंने मिलके एक शडियन तरचा कि हम चोरी करेंगे food and nutrition आसपास के cells से, आसपास के और blood vessel से, इस प्रॉसेस को बोलते हैं medically angiogenesis, मतलब एक चोर रास्ता वो ब आपनों वही है जो चोरी के साथ होता है, माली युनिवस्टी का चातर है और उसके बास पैसे नहीं है, फीज भरने की, वो डिसाइड करता है मुझे किसी रुट में पढ़ना है, पैसे जमा करने, फीज जमा करनी है, he decided to rob the bank, वो बैंक लूटने की ठांता है, अब बैंक ल पैसे जमाल दिखता है, वो सारा कसारा लेना चाहेगा, the same thing happens to the cells, the same kind of behavior, जब abundance में चोरी का oxygen and nutrition मिन लगता है, तो cells उससे उसकी growth बढ़ जाती है, they started growing very very fast, faster than rest to the body, and that is how the tumor developed, यह है first stage of tumor, और एक स्थे जाता है, जब growth इतनी बढ़ जाती है, कि वो जगा कम परने लगता है, they start struggling for space, और ऐसे में वो उन में से कुछ tumorous cell decide करते है, migration, means, blood get through, they will flow to other organs, और वहार जाके रहेंगे, और वहार भी उनका behavior यही होने वाला है, कि चोरी के nutrition से वो उनकी growth बढ़ने वाली है, they will become tumor in those organs, लेकिन हम में से जातर करीब 90% लोगों में एक mechanism है, जैसे करते है, immuno-editing, इस mechanism करने करने के में एक example ले रहा हूँ, imagine कि आपकी थर में कोई नॉक करता है और दर्वाजा खोलते हैं, तो सामने एक stranger नजर आता है, वो आपको बोलता है, कि मुझे एक राफ या रुपने दिए, दॉक्टर बिशरूप ने मुझे पहिए, आप मेरे अच्छे दोस्त है, जब भी ऐसा stranger cells किसी और और अर्गन से migrate करता है, किसी और दूसरे और अर्गन में entry मिलने से फ़हले, वो एक confirmatory call करता है, जहां से originate बता वो cell, which is called as immuno editing, लेकिन मान लेजिए, कि आप मुझे फोन लगाता है, और फोन किसी करन लगता नहीं है, तो आप क्या करेंगे, अब आदमी जी चोड था और वो सारा समा लेके बाग गया, ता सेम धिक हैपन से 10% of the people in the world, कि उनके बोटी में immuno editing switch off होता है, इसका मतला वो जो tumorous cell थे, वो इस बात का फाइदा होता है, कि नए organ में जाते हैं और वहां पे entry कर लेते हैं, और नए organ से confirmatory call receive नहीं करते हैं, या उ आपके जो heart cells है, they cannot wait for two days, right, they cannot remain hungry for two days, हमारे body में कई सरे मसल्स हैं, लेकि उनमें से सिर्फ एक मसल्स है, जो लगातार काम करता है, that is the heart muscle, since the time you are born, they have never taken rest, because of this, they need more continuous supply of food and oxygen, इसलिये उनको food and oxygen का supply 20 minutes और रुक जाए, then the heart cell dies, So, बोलने का मतलब यह है कि, heart cell cannot wait for two days, to get to develop angiogenetic vessels, and before that only they die, so, यहाँ conclusion यह है, that heart cells do not get a chance to get converted into cancerous tumor, before that, they die of travation, and that is what is called heart attack, so, यहाँ पे आपको एक बात पहसे ली, चाहे वो cancer हो, या चाहे वो heart disease हो, या चाहे वो heart attack हो, चाहे वो brain stroke हो, चाहे वो kidney failure हो, there is one common cause, of all this illness, that is blockage in the blood vessel, near that organ, अब इसका क्या है, बेडिकल साइंस में, तवाईयों में कोई क्यों अभी तर नहीं आया हा, लेकिन हा, अगर किसी भी तरह से blockage आप हटा पाए, खर्ण कर पाए, तो, cancer रिवर सो सकता है, heart disease रिवर सो सकता है, इडनी failure दुबरा ठीक हो सकता है, तो सवाल क्या है, important question is, how we can clear the blockage? इसके जवाब के लिए, मैंने अभी एक वीडियो बनाया था, कुछ समय पहले, how to protect yourself from heart tech and heart doctors, वो वीडियो घर आप देखेंगे, युदि रांसर आप देखा अगर वो वीडियो अपने नहीं देखा, please go through that video and also go through my book Heart Mafia, Heart Mafia book, आप English ने या हिंदिया पर सकते हैं, to order this book, इस email ID पह जो screen पहा रहा है, you can send a request, I'll be happy to send you a free e-book Heart Mafia, hope this video will help you in some way,